Hello friends, welcome back to my channel. So friends, आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी Double Layer gharara की cutting stitching का वीडियो बहुत आसान तरीके से। सो फ्रेंड्स, स्क्रीन पर आप मेजरमेंट देख सकते हैं, इसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग हम अपना gharara रेडी करेंगे। सो गाइज़, ये gharara बनाने के लिए मैंने साढ़े तीन मीटर बटर क्रैप fabric लिया है। ये हमारा मेहंदिया कलर, यानी आप इसे मूंगिया कलर भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने साढ़े तीन मीटर fabric लिया है। इसके साथ मैंने पंद्रह मीटर golden triangle lace ली है। सो फ्रेंड्स, वीडियो में मैं जो भी मटेरियल यूज़ करूँगी उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप चाहें तो इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। तो चलिए हम अपना गरारे का जो मेजरमेंट है वो डिस्कस कर लेते हैं। सो गाइज़, यहाँ पर मैंने इस तरह से गरारे का जो पैटर्न है वो बना लिया है, आप देख सकते हैं। सो हमारा gharara कुछ इस तरह से रेडी होगा। तो यहाँ पर पहले हम अपने गरारे की लेंथ देख लेते हैं। तो देखिए, जो हमारा gharara रेडी होगा वो थर्टी नाइन इंच पर रेडी होगा। अब देखिए, ये हमारा जो अपर पार्ट है इसकी लेंथ हम सिक्सटीन इंच रखेंगे। तो ये अपर पार्ट है हमारा, तो थर्टी नाइन में से हम सिक्सटीन इंच को माइनस कर लेंगे, यानी जो हमारा थर्टी नाइन इंच लेंथ है टोटल, उसमें से हमने सोलह इंच माइनस कर लेना है, तो ट्वेंटी थ्री इंच बचा। इसके बाद देखिए, ये हमारा अपर पार्ट सोलह इंच पर रेडी होगा और जो हमारा ये नीचे वाला पार्ट है, जो लेयर है दो, वो हमारी ट्वेंटी थ्री इंच पर रेडी होंगी। तो ये हमारा ट्वेंटी थ्री नीचे का घेरे की लेंथ हो गई। अब इन दोनों में हमें सीमिंग अलाउंस ऐड करना है। तो अपर पार्ट हमने सोलह पे रेडी करना है, एक इंच सीमिंग अलाउंस के लिए प्लस करेंगे तो जो हो गया सेवनटीन इंच पर हम इसको कट करेंगे। इसी तरह से अब ये हमारा ट्वेंटी थ्री इंच का जो घेरा है, तो ये हमने दो पार्ट में कट करना है, वन और टू। तो ट्वेंटी थ्री को हम टू से डिवाइड कर लेंगे, यानी तेईस इंच को हम दो से भाग कर लेंगे, तो लगभग हमारा साढ़े ग्यारह इंच आएगा। तो देखिए, जो हमारा ऊपर की लेयर है वो भी साढ़े ग्यारह इंच पर रेडी होगी और जो नीचे की लेयर है वो भी साढ़े ग्यारह इंच पर रेडी होगी। अब हमने इन दोनों में भी एक एक इंच सीमिंग अलाउंस ऐड करना है। तो साढ़े ग्यारह इंच पर रेडी होगी, बट इसमें हमने एक इंच ऐड कर लेंगे तो जो हो जाएगा हमारा साढ़े बारह इंच। तो साढ़े बारह इंच पर कटिंग होगी और इसमें भी हम एक इंच ऐड कर लेंगे सेकंड लेयर में, तो ये भी हमारी साढ़े बारह इंच पर कट होगी इस तरह से। सो हमने कटिंग के टाइम एक एक इंच बढ़ाना है। तो ये हमारा अपर पार्ट है जो सेवनटीन इंच पर कट होगा और फर्स्ट लेयर हमारी साढ़े बारह इंच पर कट होगी और जो सेकंड लेयर है वो भी हमारी साढ़े बारह इंच पर कट होगी। सो गाइज़, इस तरह से हमने अपनी लेंथ गरारे की निकाल ली है। अब कोई भी मेजरमेंट होगा, फॉर्मूला यही यूज़ होगा, चाहे आपके गरारे की लेंथ ज़्यादा है या कम है। इसके बाद हम अपने गरारे की कटिंग करेंगे। तो देखिए, ये हमारा fabric है साढ़े तीन मीटर, इसमें से हम इसको हमने किनारे वाली साइड से इस तरह से पकड़ना है और अब हमने इसको दूसरी वाली किनारे से इस तरह से मिला देना है। तो ये हमारा डबल फोल्ड हो गया। अब हमने इसको यहाँ से फोर फोल्ड कर लेना है।
सो गाइस, जो हमें फैब्रिक फोर फोल्ड करना है वो हिप के अकॉर्डिंग करना है। जैसे इस गरारे का जो हिप है वो फोर्टी इंच है, तो फोर्टी को हमने फोर से डिवाइड कर लेना है। तो फोर्टी को फोर से डिवाइड किया जो हो गया टेन इंच। अब हमने इसमें पाँच इंच प्लस कर लेना है। तो पाँच इंच प्लस करने के बाद हम लगभग हमारा ये पंद्रह इंच हो गया। तो यहाँ से हमने पंद्रह इंच पर फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लेना है इस तरह से। अब यहाँ से कट कर लेंगे। तो देखिए ये हमारे गरारे की विड्थ हो गई है। तो मैंने यहाँ पर इसको साढ़े पंद्रह इंच पर कट किया है और ये हमारा फैब्रिक फोर फोल्ड है यहाँ से और ओपन साइड है और यहाँ से हमारा फैब्रिक फोल्डेड साइड है। इसके बाद आपको मैं एक बार दिखा देती हूँ, मैंने साढ़े पंद्रह इंच की विड्थ पर इसको कट किया है। अब हम इसकी लेंथ देखते हैं।
सो गाइस
ये तो हो गई हमारी विड्थ फैब्रिक की जो हमने साढ़े पंद्रह इंच ले ली है। इसके बाद हम लेंथ देखते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर दो इंच पर मार्क करेंगे। ये दो इंच हमारा नेफे में फोल्ड हो जाएगा जिसमें हम लास्टिक इंसर्ट करेंगे। तो इसको हमने सीधा स्ट्रेट मार्क कर लेना है इस तरह से। तो ये हमारा दो इंच फोल्ड हो गया। इसके बाद हमने लेंथ लेनी है जो है सेवनटीन इंच यानी सत्रह इंच और सत्रह इंच पर मार्क कर लेंगे। अगर आपका हैवी साइज़ है यानी फोर्टी से ज़्यादा है तो आपकी ये अपर पार्ट की लेंथ और बढ़ जाएगी और नीचे जो लेयर है उनकी लेंथ कम हो जाएगी। तो इस तरह से हमने सीधा मार्क कर लेना है। सो ये दो इंच जो फैब्रिक बच रहा है इसको हम कट कर देंगे यहाँ से। इसके बाद हम कमर की मार्किंग करेंगे। तो कमर की मार्किंग के लिए हम अपने हिप का मेजरमेंट लेंगे। तो हिप के अकॉर्डिंग हमारा जो हिप है उसको फोर्थ पार्ट करेंगे और उसमें हमने तीन इंच ऐड करना है। तो हमारे मेजरमेंट के अकॉर्डिंग इसमें फोर्थ पार्ट टेन है और उसमें हमने थ्री इंच ऐड करना है जो हो गया थर्टीन इंच। तो हम यहाँ पर थर्टीन इंच ले लेंगे। अगर आपको फिटेड gharara चाहिए तो आप ढाई इंच भी ले सकते हैं। इसके बाद हम क्रॉच की लेंथ लेंगे। तो क्रॉच की लेंथ हम उतनी ही लेंगे जितनी हमने कमर की साइड पर मार्किंग की है। तो मैं यहाँ पर थर्टीन इंच लूँगी। तो देखिए थर्टीन इंच हमने कमर की मार्किंग की थी तो थर्टीन इंच हमने क्रॉच की लेंथ ली है और सीधा आगे की तरफ मार्क कर देंगे। अब देखिए जो हमारा ये बॉक्स बना है इसमें हम अपने क्रॉच की गोलाई दे देंगे इस तरह से। इसके बाद हमने इंच टेप को यहाँ रखना है और इसकी जितनी भी विड्थ है उसका हाफ कर लेना है और यहाँ पर इस तरह से मार्क कर लेंगे इस तरह से। इसके बाद जो भी चौड़ाई आएगी उसको हमने नीचे ले लेना है। तो यहाँ से इस तरह से मार्क कर लेंगे बिल्कुल सीधा। अब यहाँ से हम अपने थाइस की मार्किंग करेंगे। तो थाइस के लिए घुटने से तीन इंच ऊपर जो भी गोलाई आती है उसका फोर्थ पार्ट करेंगे और इस मार्क से इधर मार्क करेंगे। यानी हमारा जो मेजरमेंट है वो ट्वेंटी इंच है तो ट्वेंटी का फोर्थ पार्ट हो गया फाइव इंच। तो यहाँ पर हमने फाइव इंच पर मार्क करना है सेंटर से इधर। तो जिस तरह से आप देख सकते हैं वीडियो में दिखाया गया है, हमने अपने थाई का फोर्थ पार्ट करना है। तो फोर्थ पार्ट हमारा हो गया फाइव इंच।
तो यहाँ फाइव इंच पर मार्क करेंगे। अब यहाँ पर हम डेढ़ इंच सीमिंग अलाउंस और लूजिंग के लिए ले लेंगे। अगर आपको ज़्यादा लूज चाहिए तो दो इंच भी आप ले सकते हैं। अब इसी तरह से हम इस मार्क से पाँच इंच इधर मार्क करेंगे और आगे की तरफ डेढ़ इंच लूजिंग के लिए और मार्जिन के लिए ले लेंगे। अब क्रॉच को हमने नीचे मिलाना है और साइड को हमने इस मार्क से इस तरह से मिला देना है। सो, इस तरह से हमारी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम कटिंग कर लेंगे। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। फिर भी कोई ऐसी बात जो आपको अच्छे से समझ नहीं आई हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं, जहां पर मैं आपको अच्छे से रिप्लाई करूंगी। तो देखिए इस तरह से हमारी ये कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद आप देख सकते हैं ये हमारा अपर पार्ट है और ये दो हमारी फर्स्ट और सेकंड लेयर है। तो इस तरह से ये दो हमारी लेयर हैं। दोनों लेयर की लेंथ साढ़े बारह इंच पर कट की है हमने और जो विड्थ है वो एक दूसरे से डबल है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ किस तरह से ये एक दूसरे से डबल है। तो इस तरह से जो रखा है आप देख सकते हैं ये एक दूसरे से इस तरह से हमारी ये डबल विड्थ में है। तो ये हमारा अपर पार्ट है, जो सीमिंग अलाउंस चला जाएगा उसको निकाल देंगे। इसके बाद जो हमने सेकंड लेयर ली है वो अपर पार्ट की जो हमारी थाइस की फिटिंग है उसके डबल ली है हमने। अपर पार्ट हमारा फोर फोल्ड है, तो जो हमारी ये फर्स्ट लेयर है ये भी हमने फोर फोल्ड करके रखी है और ये वाली साइड हमारी फोल्डेड साइड है। तो ये हमारी दो लेयर हैं और जो इसकी विड्थ है वो लगभग बाईस इंच है फोर फोल्ड करके, और जो हमारी सेकंड लेयर है वो फर्स्ट लेयर के डबल में है इस तरह से। तो ये हमारे पास चार पीस हैं, साइड में इसके जॉइंट आएगा। तो इसमें से हमने एक एक पीस निकाल कर इस तरह से साइड से सिल लिया है, आप देख सकते हैं। तो ये अपर पार्ट में हमने साइड की फिटिंग लगा दी है और जो ये दो लेयर हैं इसमें भी हमने इसको बीच में से सिल दिया है। तो इस तरह से इसमें सेंटर में जॉइंट आया है इसकी लेयर को बढ़ाने के लिए। तो सबसे पहले हम इसमें ट्रायंगल लेस लगाएंगे। तो देखिए ये जो हमारे थाइज वाली साइड है यहाँ से हमने ट्रायंगल लेस लगानी शुरू करनी है। आप लेस को बिल्कुल सिंपली इस तरह से रखकर भी लगा सकते हैं। इस तरह से यहाँ एक स्टिच देंगे, उसके बाद इसको अंदर इस तरह से कर देंगे तो ये ट्रायंगल्स बाहर की तरफ आ जाएंगे। और इसके बाद अब हमने अपनी इस फर्स्ट लेयर में इस साइड में ये लेस यहाँ पर सेट करनी है इस तरह से। और इसके बाद अब हमने अपनी सेकंड लेयर के बॉटम में इस लेस को सेट करना है। सो सेकंड लेयर की जो लेंथ है वो हमारी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसमें हमारी लेस का काफ़ी लग जाएगी। तो देख सकते हैं आप इसकी काफ़ी लेंथ है क्योंकि ये फर्स्ट के डबल है। तो चलिए मैं आपको लगा कर दिखा देती हूँ। यहाँ पर हमने फैब्रिक को क्वार्टर इंच डबल फोल्ड करना है इस तरह से, और लेस के ऊपर यहाँ रखेंगे और इसको नीचे तक इस तरह से सिलते जाएंगे।
सो, इस तरह से एक ही सिलाई में हमारी लेस भी लग जाएगी और फैब्रिक भी हमारा अंदर की तरफ डबल फोल्ड हो जाएगा। आप देख सकते हैं इसी तरह से हम सारी लेस को लगाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लेस हमने इस तरह से लगा ली है। इसके बाद हमने दोनों लेयर की ऊपर वाली साइड में एक लॉन्ग स्टिच की है। अब यहाँ से एक धागा खींचकर हम छोटे-छोटे गैदर्स बनाएंगे और अपनी जो हमारा अपर पार्ट है उसके बराबर इसको कर लेंगे। अब इसी तरह से हमारी जो सेकंड लेयर है उसको भी गैदर्स बनाएंगे और इसको हमने फर्स्ट लेयर के बराबर कर लेना है इस तरह से। तो देखिए इसको सेट करने के लिए हमने जो हमने सिलाई लगाई है ये वाली गैदर्स के लिए, उसके ऊपर हमने ट्रायंगल लेस को रखना है और ये सिलाई छुपाते हुए हमने उसी सिलाई के ऊपर कर लेना है जिस सिलाई से हमने ट्रायंगल लेस लगाई है। और बिल्कुल इसी तरह से अब हम ये वाला भी इसके साथ जॉइंट कर देंगे। तो इस सिलाई को छुपाते हुए ऊपर वाली जो सिलाई है उसके ऊपर एक सिलाई कर देंगे। सो इस तरह से ये तीनों लेयर हमारी आपस में जॉइंट हो चुकी हैं। और बिल्कुल इसी तरह से हमने अपनी दूसरी लेग के गरारे के भी सभी पार्ट्स को जॉइंट कर लिया है। तो ये हमारा gharara इतना तैयार हो चुका है। इसके बाद हमने इसके ऊपर इस तरह से रखना है, दोनों की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी। अब हमने इसकी क्रॉच की फिटिंग लगानी है, तो यहाँ से हाफ इंच का दबाव लेकर इसके दोनों क्रॉच को हमने सिल देना है। सो फ्रेंड्स, इस तरह से देखिए हमने दोनों क्रॉच को सिल लिया है। इसके बाद साइड से पकड़कर हम इसको अलग-अलग कर लेंगे। अब हमने नीचे से जो फैब्रिक है इसको डबल फोल्ड करना है यहाँ से और हाफ इंच का दबाव लेते हुए हम इसकी इनर लेग में यहाँ से फिटिंग लगाना स्टार्ट करेंगे यहाँ से, और इसको नीचे तक यानी दूसरी साइड में कंप्लीट कर देंगे। सो, इस तरह से हमने इनर लेग में फिटिंग लगा ली है। इसके बाद हम इसमें इलास्टिक इंसर्ट करेंगे। इलास्टिक लेने का बहुत ही ईजी फार्मूला है। जितनी भी हमारी कमर है उसमें से हमने फोर इंच माइनस करना है। सपोज़ हमारी कमर का जो मेजरमेंट है वो थर्टी इंच है, उसमें से हम फोर इंच माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी सिक्स इंच आया। तो मैंने यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स इंच पर इलास्टिक कट की है। इसके बाद दोनों सिरों को सिल लेना है और नॉर्मली जैसे हम नेफा में अपनी इलास्टिक इंसर्ट करते हैं और इसको सिल लेना है। इस तरह से हमने इलास्टिक डाल ली है और इलास्टिक के मिडल में एक स्टिच भी लगा ली है। सो गाइज़, इसी के साथ हमारा ये gharara कंप्लीट हो गया है। एंड इस गरारे में मेरी जो लेस थी पंद्रह मीटर थी वो अभी नहीं लगी है, आधी लगी है, यानी लगभग आठ मीटर हमारी ये लेस लग चुकी है और सात मीटर के आसपास ये लेस बची है जिसको मैं कुर्ती में यूज़ करूँगी। और नेक्स्ट वीडियो इसकी डिज़ाइनर कुर्ती की आएगी जो मैं शॉर्ट स्ट्रेट कुर्ती बनाऊंगी, तो उसमें मैं गोटा पट्टी के साथ और ट्रायंगल लेस के साथ कुर्ती को डिज़ाइन करूंगी। तो वो वीडियो आप देखना ना भूलें, इसके बाद ही मैं वो वीडियो पोस्ट करूंगी। सो, इस फुल ड्रेस का फाइनल लुक आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। ये ड्रेस मैं मेहंदी फंक्शन के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने ये मेहंदिया कलर चूज़ किया है। आप कोई सा भी कलर ले सकते हैं। तो इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.